एक खाके वतन तुझसे मैं शर्मिना हूँ बहुत महंगाई के इस मौसम में तियोहार पड़ा है माननी है उपसभापती महोद है बहुत दिनों बाद सदन एक गंभीर विशे पे चर्चा के लिए बैटा है इसकी गंभीरता हमारे बयान में हमारे सरोकार में परिलक्षित होनी चाहिए सर एक कहानी सुनाना चाहता हूँ जैसे फिल्मों में कहते हैं नहीं कि ये कालपनिक है सर इस कहानी में कुछ भी कालपनिक नहीं है नहीं सर कुछ भी कालपनिक नहीं है बस सुन लीजिए सर एक पात्र का नाम है नयन सुखलाल वो अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ दिल्ली में काम करता है छोटी नोक्री है सांसदों के घर की रखवाली करता है सिक्यौरिटी गार्ड सर, can I, can I, can I have uninterrupted प्लीज, प्लीज, प्लीज लेट ते मेंबर से मेंबर स्विक, प्लीज, डों डिस्टर्ब सर, लोग, लोग देख रहे हैं और लोग ये देख रहे हैं और हम एक दूसरे को trivialize कर रहे हैं, यह नहीं होना चाहिए, सर, सर, बहराल, सर, आम सिटिंग डाउं, आम यह, नो, नो, प्लीज सिव्जासन, मौनोज कुमार जा, दू यू वान तो स्पेक, प्लीज बीसिटेट, I am not taking your name, Mr. शिव्जासन, I have not taken your name, I have taken the name of Mr. मौनोज कुमार Can I have, can I have, I request all of you, पूरा देश देख रहा हूँ कर महंगाई वेरुजगारी पर बात हो रही है, और एक दूसरे का उपहास कर रहे हैं, आप गरीब का उपहास कर रहे हैं, आप प्राइस राइस कर रहे हैं, जी, मैं वह कह रहा था कि नयन सुकलाल अपनी पत्नी दो बच्च हैं सर, अब सुन लीजिए, चार हजार रुपे घर का किराया दे रहा है, सर काटते जाएगा दस में, बारह सो रुपे सिलिंडर का हर महीन, एक महना तो लगे गई, खाने पे पचास गुना दो, गुना तीस, तीन हजार रुपे, स्कूल की फीस दो बच्चे हैं, दो हजार आने जाने का खर्चा नहीं जोर रहा हूँ, आकस्मिक बिमारी को भी नहीं जोर रहा हूँ, डीजल और पिट्रोल भी नहीं जोर रहा हूँ, क्योंकि उसके पास सिर्फ साइकिल है, सर, ये नयनसुक दिल्ली में भी है, ये कलकता में भी है, बंबे में भी है, ये हमारे पूरे देश में सबसे विशालपार्टि एक विशालराजिमें एक विशाल बहुमत के लिए चुनाव लर्रही थी सर पूरे उस प्रोशेस में कीमते नहीं बरई पहले कहा जाता था कि बाजार कीमते तैकर था सर कीमते क्यों नहीं पड़ी मैं इसलिए कह रहा हूं कि विशाल पार्टी होने के साथ साथ हिर्दे भी विशाल होना चाहिए बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंची को चाया नहीं फल लागे हा की दूर हमारी कोशिश होनी चाहिए कि लोगों को रिलीव दें अब सर्व मैं बार बार मैं देख रहा हूँ क्रेडल टू ग्रेव हमारा सोशल पॉलिसी जो हमारी थी जो हमारा संविधान कहता है वो कहता था कि पालने से लेके कबर तक आपने पालने से लेके कबर तक कोई ऐसा मसला नहीं छो रहा है जिस पे जी एस्की नहाल लगी हुए सर कबर में कबर में दास हंसकार की लकड़ी पर तो कम से कम सुकून से आगभी जाए दुनिया को अलविदा कहते हुए सर कफन कपड़ा औरने के बाद सर कफन में जेव नहीं होती है हम सब जानते है उसकी जेव पहले ही आपने ढीली कर दी मौत से पहले मैं सिर्फ या अग्रह कर रहा हूँ कि इस तरह के लोग सरोकार के मुद्दों पर एक चिंता सारवजनिक होनी चाहिए और अगर आप से गलती हुई है तो उसको आप वापस ले लीजिए वाप रोल बैक करने से कोई आप छोटे नहीं हो जाएंगे वैसे छोटे होने के लिए किसी भी चीज़ से हो सकते हैं सर जब इंफलेशन पे मेरा स्डिडी जो था मैंने इंफलेशन और अनिंप्लॉइमेंट दोनों को जोड के दिया था सर सर मैं उस राज्य से आता हूँ सर मेरे राज्य में आपने वीज्वल्स देखे होंगे अगनी पत पे लोगों को बड़ी चिंता हुई मुझे भी चिंता हुई मेरे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी जी ने कहा भी कि हिंसा की कोई जगर नहीं लेकि सर हमारे यहां हिंसा सबस्यादा क्यों हुई राजी को ना फुटबॉल बनाकर रख दिया गया है उचल के इधार उचल के इधार हम सिर्फ मैंने पहले भी कहा था कि हमको अपने स्षर्मिक केंद्रित राजी बना दिया हम सिर्फ श्रम देते रहे और आप हमको जनसा अधारन ट्रेन देते रही है ताकि हम अलग-अलग राजियों को ट्रेंज से अपने स्ट्रमिक पहुँचा सकें सर ये सरासर नाइनसाफी है सरासर नाइनसाफी है बिहार के साथ सर मैं सर मैं एक बात कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से बेरुजगारी के मसले पर मैं चुकि बहंगाई और बेरुजगारी को अलग नहीं देख सकता सर ये संभव ही नहीं है मुझसे और ये संभव नहीं है मेरे साथियों से भी कि दोनों को अलग-अलग करके देखें क्योंकि दोनों में तालुक इतना गहरा है सर, extra attempt की मांग करने हैं चातर, बैटे वो है, कोई सुनवाई नहीं चार साल की नौकरी पर आपने कह दिया, कमाल ये है कि वो चार साल जिसमें से पचीस परसंट को रिटेन आप करेंगे, पता ना जाने कैसे करेंगे उनकी चार साल की वो नौकरी भी नहीं जोड़ी जाएगी सर, उनके पास कोई ग्रैचिविटी नहीं, कोई पेंशन नहीं, तो क्या हमने सोचल सिक्यारिटी के पूरे सरोकार को ध्वस्त करने का निर्ने लिया, सर, रहम करना चाहिए, सरकारों का काम है, रहम करो, मैं जानता हूँ, आप चुनाओ जीते हो, मुझे कोई एतराल नहीं, आप चुनाओ जीते रहिए, लेकिन साहब दिल भी जीती है, मैं, बोलिया है, आप, आपना कहना चाहता था, सर, कि आप कहते हैं, कि आपको mandate मिला, मैं मानता हूँ, ना, हमें नहीं मिला, आप चुनाओ जीते, लेकिन इसका मतलब क्या है, सर, वो mandate license है, कि आप बुचर, बुचर, बुटलाइस कर दें लोगों को, उनके सरोकारों को, सर, कोई भी mandate आखरी नहीं होता ह कभी ने कभी उसका expiry date आता है कल कल लोगसभा के एक सदन में लोगसभा के हमारे सदन में दूसरे सदन में एक शब्द का प्रियोग किया गया free fund में सर इस सदन में मैंने कई दफा कहा और मुझे भाजपा के मित्रोंने बाहर कहा अंदर कहा कि आपने सही कहा है फ्री शब्द का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए सर मेरे समक्ष मैं आपके समक्ष रखता हूँ पढ़ूंगा नहीं सर आर्टिकल 38 and 39 अगर उस व्यक्ति विशेश के बयान को 38-39 के नजरिये से देखिएगा तो आप में से कोई भी उनके पक्ष में खड़े नहीं होंगे आप सब कहेंगे आपकी सरकार ने दो चार जगा बैनर बदले है मुफ्त की जगा निश्यूल के लिखे है निश्यूल के लिखना सुरू के लिए ये गरिमा को बचाने वाला काम होगा ये फ्री में दे रहा है मैं फ्री फंड का दे रहा है सर आप आप महोदै मैं इसलिए कह रहा हूँ पहले भी सदन में जिन्होंने अभी आपती की है उन्होंने भी उनके तमाम दोस्तों ने भी कहा था कि शब्द का सर एक दो मिनट आउर लूँगा क्योंकि नहीं मेरा पूरे रिदम बिग्रा था सर मैं तेल सर बस एक दो मिनट दे दीजे मैंने तेल की बात नहीं की मुझे पता है कौशिक बासु ने खुद कहा कि क्रूड और प्राइस जो इंटरनाशनल का राइस है उससे हमारी महांगाई का कोई दी ये लोकल फूइल प्रैसराइस से डिवन है सर और इसलिए मैं कहता हूँ एक आखरी टिपनी करके इंफलेशन इन हेल्थ केर पर सर चर्चा होनी चाहिए इंफलेशन की वज़ए से ओल्डेज पीपल को मैंने नयंसुक की आपको कहानी सुनाई हमारे आपके मित्रों में कही नयंसुक है अगर कोई आकस्मिक बीमारी आगे अपनी वहाँ भी जीस्टी लगा दिया आदमी के आमदनी का सेविंग्स पे कोई प्रभाव नहीं पर रहा है फिर भी हम जैजैकार करने को भी तहियार हैं बसाचते कि आपकी नीतियों में तबदील या हूँ सर एक आखरी चीज़ कहा करके बाद खत्म करूँगा कल माननी वित्रमंत्री साहिबा ने सर एक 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 मिनट दे दीजिए एक मैंने बड़ी महनत से ये किताब भी सोचा था कि वित्रमंत्री मैडम को बताऊंगा सर ये हैं मार्क्स कैपिटल और मैडनेस अप एकनॉमिक रीजन यहां तो मैडनेस अप एकनॉमिक रीजन की बात हो रही है और उसमें किंग जॉन से उन्होंने एक उद्रित किया है खतम करता हूं सर और यह इस नो सिन बड़ी रिच and being rich my virtue then shall be to say there is no vice but beggary since kings break faith upon commodity gain he be my lord for I'll worship thee so मैंने भी तमंत्री साहिबाने कल कहा खतम कर रहा हूं यही उन्होंने कहा कि assure करती हूं मैं उनके assurance पे भरोसा करना चाहता हूं मैं निसर धन्यवाद में अभी और बड़ा धन्यवाद कहिएगा मैं भरोसा करना चाहता हूं लेकि राजनितिक विरोध के बावजूद मैं सिर्फ यही कहूंगा मिर्जा गालिब को साइट करते हूए तेरे वादे पे जीए हम तो यह जान जूट न जाना कि खुशी से मरना जाते घर ऐतिबार होता जाहिंसार नहीं बाट